आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल टिप्स और ट्रिक्स तो फ्रेंट्स आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं पाइथन टोकेंज के बारे में इससे पहले वीडियो में मैं आपको बताया था इंट्रोडक्षट्शन तो पाइथन प्रोगरामिंग और यह उसका next part है कि तो चलिए शुरू करते हैं है पाइथन टोकेंज बाइथन टोकेंज पाइथन टोकिन उसका होते हैं तो यह वाइथन टोकेंज होता है वो बेसिक कंपोनेंट है किसी भी सोर्स कोड का बेसिक कंपोनेंट्स होता है ठीक है जिसका मतलब कि एक छोटा सा मेनिंगफुल कंपोनेंट प्याप ओल सकते हो ठीक है तो इसे आप अगर डिफाइन करो कि तो इस प्रोग्राम इस नोन इस टोकेन और वही देखे शॉट में टोकेन तो टोकेन कितने प्रकार के होते हैं तो बेसिकली चार प्रकार के टोकेन होते हैं पहला कीवर्ड ऐडिंटिफायर्स लेटरल से ऑपरेटर्स तो सब को एक एकर के हम जानेंगे तो Keywords, Keywords are the reversed word, words in Python, we cannot use a keyword as a variable name, function name or any other identifier, तो यह बता रहा है कि Keyword जो है special reserved word है, ठीक, और हर का एक special meaning होता है, सबका लग-लग operations भी होता है, और हम इन सारे Keywords को, Keywords को variable नहीं ले सकते हैं, ठीक है, तो वैसे तो Python 3.7 में 33 Keywords थे, लेकिन 3.8 में 2 Keywords बढ़े हैं, तो टोटल 35 Keywords है, एक בהब वैंनी । इदेफियर, identifier क्या होता है, यायर य यय है a python identifier, इस न नेम , युज़ तो इडेंटिफा वर्येवल फंक्षन ग्लास मॉड्यूल और अडर ओबचेक्ट ठीक है आइडेंटिफायर क्या होता है एक कि एक नाम है जैसे कि नाम को जैसे कि यूज़ करेंगे आइडेंटिफाई करने कि किसफी चीज हो सकी कि यह function हो गया यह variable है यह class है और यह object है जैसे कि कि किसी भी चीज को लोगा इंटिफाई करते हैं जैसे कि आपका आपके आपका हैं तो यह identify हो रहा है तो उसी तरह यह है जैसे कि identifier में मतलब कि कि कीवर्ड जो है आप identify नहीं ले सकते हो कीवर्ड को तो इंटिफाई जो आपका है यह जैसे कि मांगे चलिए है ठीकिए वैर यहां अगर आप लेख रहा हो ठीक है और इस वैर में डिफरेंस होगा है कि करद annat यह डिफ्रिंट लया तो डिफरेंट कंडिवाएर जंस यह तो यह ठोनों सेम नहीं है बैंटिफाई में जो होगा कर केसे नेतिफल सबसे पहले इंडिखे एक्जांपल होगा केसे नेतिफल का इसमें special character यूज नहीं करते अडेंटिफायर में except underscore ठीक है underscore के लावा कोई भी special character आप नहीं दे सकते हो ठीक है underscore पहले नहीं देना है पहले आप जैसे की भलतब की my underscore project इस तरह आप इडेंटिफायर यूज कर सकते हो ठीक है अब चलिए दूसरे के परफ लिटरल्स तो friends literals चार्ट रखे होते हैं ठीक है string literals, numeric literals, boolean literals और special literals भीके तो string literals जो है friends string literals जैसे आपका हो गया कैसे आप string को python में sow कर होगे तो string literals के मदद से तो आप जैसे की python में string दोगे name is equal to is equal to तो ये देखे आपको इसके अंदर तो ये राम string हो जाएगा ठीक ये एक आप हराम एज शरी ये देखे अचरी ये राम एज़ा ये ये मल्टिलाइन कोमेंट ये उज़ करते हैं इसको में python पे करके दिखाऊँगा आपको उसके बाद आता है Numeric Litterals, तो friends Numeric Litterals जो होते हैं वो जैसे कि इसमें आपको Integer आ जाते हैं, Long, Flot, Complex आ जाते हैं, तो देखिये, Numeric Litterals है, Litterals, Numeric Litterals, ठीक है? तो यह देखिये, यह Character String होता है, तो इसको जैसे कि इसमें आ जाता है, आपको Int, Long, Float, Float, Complex, और भी बहुत कुछ आते हैं, तो जैसे Int में आ जाता है, तो कि जितने भी Negative Number है, Positive Number है, Positive Number हो गया है, Negative Number हो गया है, जो जैसे कि Minus, Minus 10, Minus 12, Minus 12 हो जाएगा, Plus 10 हो जाएगा, यह सब आपको Int, Teachers में आ जाते हैं ठीक है, और जैसे कि Long में आ जाते हैं, तो आप जैसे कि Use करते हो Long में, तो आपका जैसे आ जाता है, तो आपका जैसे आ जाता है, 1,2,3,4,5,6,7,8, जैसे हो जो भी हुआ, Last में आप L लागाते हो, यह Long में आ गया, ठीक है, जो कि Unlimited होता है, ठीक है, Long Means Unlimited, Unlimited, Unlimited हो गया, ठीक है, तो इसको हम Donate करते हैं, मतलब कि Else's को Donate करते हैं, ठीक है, और Complex आ जाता है, Mix, जैसे कि 1,2,1a,1b, यह सब Complex में आ जाते हैं, ठीक है, तो Numerical Literals कितने तरह के होते हैं, मतलब कि इसमें आ जाते हैं, In, Long, Float, Complex, ठीक है, अब अब आ रही है, Boolean Literals कि, तो Boolean Literals में हम आएंगे, तो देखे, Sorry, Boolean Literals जो होता है, वो आपको, क्या देता है, True or False, ठीक है, यह आपको सिर्फ, Value आपका True में आएगा, या False में है, यह दो ही इसका True रहता है, या फिर False रहता है, ठीक है, और Special Literals होता है, और जो एक और होता है, Special Literals ठीक है, सिर्फ एक होता है, पाइटन में ठीक है, जो होता है, यह Special Literals है, पाइटन का, तो अभी हम देखे, ठीक Literals चार तरह के होते हैं, String, Numeric, Boolean, Boolean, Special, ठीक है, String में आजाते हैं यह, नमबर आ जाते हैं, ठीक, यह देखें, मैंस 12 फ्रेस्टन, यह सब इंट में आते हैं, फिल लॉंग में आ गया है, बंदर की 1, 2, 3, 4, 7, 8, एल लिखते हैं, तो यह Unlimited को देखे, दीनोट करते हैं, लॉंग को ठीक है, मतले मिंस Unlimited आप समझ जा, ठीक है, और यह हो गया Complex के लिए, ठीक है, 1A, 1B, यह Complex मतलब दोनो, Integer, Integer और, Integer और मतलब String मिला करके जो होते हैं, वह Complex होते हैं, तो यह Complex Literals हो गया, ठीक, अब चलते हैं, बूलियन क्या होते हैं, ठीक है, बूलियन लिटरल्स क्या होते हैं, बूलियन लिटरल्स आपको क्या रिटर्न करता है, True होगा या फिर False होगा, सिर्फ यह 2, ठीक, और यह Special Literals का, पाइथन में यह Special Literals होता है, None, ओके, इसको मैं बाद में बताऊंगा, इसकी value किसी चीज को आप देते हैं, किसी चीज का value देते हैं, और value is equal to none, ठीक है, मतलब कि address is equal to none दे सकते हो, ठीक है, subject none दे सकते हो, इस तरह मतलब कि, जिसका कोई मतलब कि count नहीं होगा, इसलिए आप none से आप उसको denote कर सकते हो, पर चलते हैं, operators, operators क्या होते हैं, operator is a symbol that performs an operation, ठीक है, one or more operator, an operator is a variable or a value on which we perform the operation, और Python में operators साथ तरह के होते हैं, arithmetic operators, compression operators, assignment operator, logical operator, pitwise operator, membership operators, और identity operators, तो इसको हम बहुत अच्छे से जानेंगे, operators को, तो आज के लिए इतना ही, अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करें, और आगे की वीडियो देखने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, मैं next वीडियो operator को operator के बारे में ले के आऊंगा, अच्छे से, तो आज के लिए इतना ही, धन्यबात,